प्रेगनेंसी क्यों नहीं रुकती है? अगर नहीं रुकती है तो हमें क्या करना चाहिए? तब हमें डॉक्टर को दिखाना जरूरी होता है आज कल कई लोगों में प्रेगनेंसी ना होने की समस्या देखने को मिलती है कई कपल्स होते हैं दमपत्ती होते हैं वो प्रेगनेंसी प्लान कर रहे होते हैं लेकिन बच्चा नहीं ठहर रहा होता है तो आज के वीडियो में हम यही जानने वाले हैं कि प्रेगनेंसी क्यों नहीं होती है ऐसी क्या समस्या होती है जिसके बज़े से प्रेगनेंसी नहीं रुपती है और कब तक हम नेचरली ट्राई कर सकते हैं यानि प्राकरतिक रूप से ट्राई कर सकते हैं और कब हमें खाना बहुत जरूरी हो जाता है क्यों प्रेगनेंसी नहीं होती है क्यों बच्चा नहीं ठहरता है ऐसी कौन सी समस्य महिला के अंदर होती है जिससे बच्चा नहीं रुपता है या फिर ऐसी कौन सी समस्या कौन सी परेशानी पुरुस के अंदर होती है जिससे बच्चा नहीं रुपता है तो कुछ cases ऐसे होते हैं जिन में महला के अंदर परेशानी होती है कुछ कमी होती है कुछ समस्या होती है जिसके वज़े से pregnancy नहीं ठहरती है लेकिन कुछ cases ऐसे होते हैं जिन में पुरुस में कमी होती है कोई समस्या होती है कोई परेशानी होती है जिसके वज़े स प्रेग्नेंसी नहीं ठहर पाती है लेकिन कुछ केस ऐसे भी होते हैं जिन में ना तो महिला के अंदर कोई परेशानी होती है ना ही पुरुस के अंदर कोई परेशानी होती है फिर भी बच्चा नहीं ठहर रहा होता है कई बार डॉक्टर ये नहीं समझ पाते कि कमी किसम है किस बच्चा थहरने की कोसिस कर सकते हैं तो अगर आप बिना किसी गर्बन रोधक के, बिना किसी परिवार नियोजन के, अगर एक साल तक लगातार सम्वन्द मनाते हैं, यानि बच्चा थेहरने की कोसिस करते हैं प्राकिर्टिक रूप से डौक्टर को दिखा लिना चाईए यानि condition एक साल आपको कोसिस करनी है अगर एक साल में आपका बच्चा नहीं थेहरता है तो आपको एक साल बाद तुरंत डॉक्टर को दिखाना बहुत जरूरी होता है और दूसरी बात अगर आपकी उम्र 35 से ज़्यादा हो गई है तो आपको सिर्फ 6 महीने ही कोशिस करनी है नेचरली रूप से ट्राई करना है 6 महीने बाद आपको डॉक्टर को तुरंत दिखाना है तो इस तरह से अगर आपको बच्चा नहीं ठहर रहा है आप एक साल से कोशिस कर रहे हैं या फिर 35 साल की उम्र हो गई है उसके बाद से लगबग 6 महीने से ट्राई कर रहे हैं और आपको बच्चा नहीं हो रहा है तो आपको तुरंत डॉक्टर से मिल लेना चाहिए तो आशा करते हैं आपको बीडियो पसंद आया होगा अगर बीडियो पसंद आया है तो बीडियो को लाइक करना ना भूले और चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब जरूर कर ले और सस्क्राइब के बगल में जो घंटी का बटन आता है उसके आल के नौटिफिकेशन पर किलिक कर लेजिए ताकि आगे आने वाले वीडियो आपको सबसे पहले मिलते रहें